राश्टी जनतादल के अस्थापना दिवस के अफसर पर बाका जिला में देश में बढ़ रही पेट्रोल डिजल के दाम के बिरोध में बिना तेल से चलने वाली एक सैकिल रैली निकाली गई इस रैली में बिलहर के विधायक रामदेव यादव, कटोया के विधायक स्वीटी हेंब्रम, पूर्ब MLC जावेदिकबाल अनसारी जिला धिश अर्जुन्ठाकू, राजत की वरिष्ट निता अनिरुद्य यादव, जिला के महासचिव मिथून यादव, रिद्य राजद न इसे देखने वाला कोई नहीं है, इस इस्तिती को देखते हुए पूरे बिहार में राजद की और से सैकिल रैली निकाली गई, अनिरुद्य यादव ने कहा कि देश की आर्थे की स्तिती COVID-19 में खराब हो गई है, बिहार में हर जगा भरष्टा चार और लूट पार्ट जगातार ब्रिद्धी हो रही है, जो सरकार आज केंदर में बैठी है, और विहार में जो सरकार बैठी है, डबल इंजन की सरकार, इन्होंने मनमोहन सिंग के समय कहा था कि हम डीजल और पेट्रोल को मांगा नहीं होने देंगे, और आज लगातार बेताहसा डीजल और पेट और यहां सरकार यहां के आम आवाम को गुम्रा करने का काम किया और गुम्रा करके यहां के जंता को ठगने का काम किया यहां के जंता को महगाई के ज्वाला में धखेलने का काम किया इसलिए हम लोग महगाई के खिलाब डेजल पेट्रोल के खिलाब बरस्टाचार के खिलाब निकालकर बैल गाड़ी राइकिल निकालकर हम लोग चाहते हैं कि जनता को यह मैसेज दें प्रशान प्रदेश प्रशान है प्रबिहार प्रशान है जूटी सरकार निकमी सरकार जो रोज प्राइस हाई कर रही है प्रटोल और डिजल का जिसकी वह से पूरे बिहार में महंगाई बन रहा है पूरे बिहार अस्त वेस्त हो गया है मतलब कि अर्थ व्यवस्ता चरम सीमा पर चली गई है और यहां सिर्फ सरकार लगी भी है कैसे जूट बोला जाए, कैसे ट्रांस्टर पोस्टिंग का बहाल किया जाए, कैसे ट्रांस्टर पोस्टिंग का उद्योग भला जाए, सरकार इसमें लगी, सरकार ट्रांस्टर पोस्टिंग में उद्योग लगाई भी है बजार में आये लोगों के बीच मास्क वित्रन करों ने मास्क पहनने को लेकर भी जागरोग किया गरोमिनों ने मंतरी श्री मंडल के समक्ष कई जन समस्या को रखा जिसमें पंजवारा के बॉसी फीडर की जगा बारा हाट फीडर से जोरने की मांग पर मुख रही साथ ही छेत्र में रुके कई विकास योजनाओं को गती पर दोन करने की मांग की जिसको लेकर मंतरी रोम नारन मंडल ने सम्मोदेत विभाग के वियाधिकारियों ने आवस्यक निर्दिश दिया सनिवार को स्थोनिय विधायक रोम देव यादब ने विधान सबाच्षेत्र फुली डूमर परखन अंतरगत साथपुर पंचायत की विभिनगों में जनसेंपर कभ्यांचला करवाओं की समस्याओं से अब गत्वे विधायक ने पेरगा कठारा नवटोलिया महादेवस्थान पिरोटा टोडियाटी कर नरकटा ललमट्या एववान्य गौंजा कर गरोमिनों से मिले एववं उनकी समस्याओं से रूब रुवे पेरगा में ग्रोमिनों ने गौंको सुरहा मुख्यमार्ग सरक से एवं नवटोलिया के ग्रोमिनों ने अपने गौंको कठारा महादली टोला होते वे पेरगा परधनमंत्री सरक तक जोरने की मौंकी विधायक ने समस्या के हर हाल में समधाउन का भरोसा दिया पिरोटा में बजबजी के गरोमिनों ने बिजली की समस्या के समधाउन की मौंकी विधायक ने ततकाल विभाग के कर्यापाला कभियंता से बात की देर सो अबादिय वाले अनुसुचित बहुल गौं की लोग विद्धूत करन नहीं होने परुचिंता व्यक्त करते हुए ओविलम बिजली सुपदा बहाल करने का निर्दिश दिया राकेस, रौमिस्वर, छब्बू, यादव, ग्रीस, यादव, सिकेंदर सिंग, राजा साथ साथ चल रहे थे सनिवार को रोजोन परखन कॉंग्रेस कारेले में पेट्रोल डिजल के दौमों पर हो रही लगातार बडोदरी के विरोध में कॉंग्रेसियों ने परखन अध्यक्ष लक्षमन परसाथ सिंग की अध्यक्षता में केंदर सरकार के खिलाब धर्नों दी धर्नों के बाद कॉंग्रेसी नेता ने कॉंग्रेसी के बैनर जंडेतले पैदल चलते हुए रजोन पर खंड मुख्याले पहुचकर नारे बाजी करते हुए नरेंदर मोधी मुर्दाबाद वो मोधी सरकार हाय है एवं भाजपार सरकार से मूल विर्धी वापस लेने की संबुदित नारे लगा कर परदर्सन कर रहे थे मुखेपर सभी कॉंग्रेस के नेताओं ने कहा कि केंद सरकार इस कुरोनों मोहमारे में पेट्रोल डिजल के दाम में विर्धी कर लोगों को प्रेशान करना चाहती है बाहर से लोटे परवासी मजदूर को भी रोजगार न अन्टु जिला महसाचिप गिरिस पासवन धोरिया परखन रध्यक्ष मुहमद आलमगीर अनसारी परखन उपाध्यक्ष ओमाकांत हरी जन मनमुज सिंग विजे परसाद सिंग कपिल देवदास मुहमद मुस्तपा पिरिया रंजन संकर हरी जन आदी मुखे रूप से उपस् याले लक्षमी पूर के परधनो ध्यापक लक्षमन पासवन ने प्रिजन एवं ग्रोमिनों के साथ मिलकर स्वर्ग्य पासवन के तेलचित्र पर पुस्प अरपित करते हुए भावविनी स्वर्ग्य जिजाजी असरफ ही पासवन ने अपनी जीवन काल के दोरन आम लोगो में भाक्ती भाव जगाते हुए समाज को एक नए दिशा की और ले गई उसी तरह मेरे पिता स्वर्ग्य रॉम्षरू पासवन भी समाज के लिए अनेक महत्पुन काड़े करते हुए भाक्ती भाववनों को एक नया सो रूप दिया जिसके नक से कदम पर चलते हुए मेरा समाज के लिए अनेक काड़े करते हैं समाज को नए दिशा के और ले जोने के लिए परियतन सील हैं मोचेप और उपश्थित गरोमिंनोंने दो मिनट का मौनध्रन करते हुए मिरित आत्मों की सउन्ती के लिए इस पर से प्राथनों किया इस अफसर पर लक्षमन पासवनन बताया कि समाज के लिए नंदलाल पट्टी में स्थित सत्संग भवन में पुरी सरधा से सत्संग का आयोजन किया गया। पियल की तरश पर मैश के दुरान जैसे ही कोई चक्का या चौका लगता था वैसे ही चीर्स लीडर्स वहां आये दर्सकों का मनुरंजन कर रही थी जिसे देखने के लिए भारी संख्या में दर्सक पहुँचे हुए थे। और 500 रुपय की रासी प्रदान की गई। वहीं उप विजेता हरीपूर की टीम को उप मुखिया राम प्रवेस कुमार के दौरा कप और 25 रुपय की रासी प्रदान की गई। इससे पहले सुबा टॉस जीतकर हरीपूर की टीम ने इस्टार 11 बाबर्चक को बल्ले बाजी करने का निवता दिया। बल्ले बाजी करने उत्री बाबर्चक की टीम ने 12 ओबर में ताबर तोड बल्ले बाजी करते हुए 180 रन बना कर हरीपूर टीम के सामने 20 स्कोर खड़ा किया। जबाब में बल्लेबाजी करने उत्री हरीपूर की टीम ने दीपक कुमार के 165 रनों की ताबर तोड़ बल्लेबाजी करते हुए पूरी टीम को 12 आउबर में 5 मिकेट पर 175 रन ही बना सकी। इस तरह से रुमान चक मुकाबले में बाबर चक टीम ने हरिपूर को पांच दनों से हरा दिया बाका मरपूर मुख्य मार्ग पर जिला मुख्याले से करीब 6 किलोमिटर दूर सुमुखिया मोड कबुतरी चौक पर रईवार के दिन बेलगाम बालू लदे ट्रैक्टर ने एक सी चक को कुचल दिया परतिश दर्सियों के मुताबिक बाका की और से एक यूबक अपनी बाइक पर सवार होकर इंगलिस मोड की तरब जा रहा था सुमुखिया मोड के पास कबुतरी चौक को क्रॉस कर रहा था तभी बालू लदे एक ट्रैक्टर की चपेट में हुआ आ गया जिससे यूबक ट्रैक्टर से कुचल कर गंभीर रूप से जखमी हो गया अस्थानिय लोगों ने उसे सदर अस्पताल पहुचाया जहां पहुंचते पहुंचते उसने दम तोड़ दिया प्राप्त जानकारी के अनुसार मृत यूबक फुली डूमर परखंड मुख्याला इस्थित यादब टोली का निवासी था मृतक का नाम राम परवेस यादब था उसके उम्र करीब 30 वर्स थी वस्रिलाल यादब का पुत्र था सुत्रुन ने बताया कि वह बाका मेरा कर एक कोचिंग संस्थान में पढ़ाता था रविवार होने की वज़ा से वह अपने घर जा रहा था रास्ते में ही उसकी मौत हो गई जिसके बाद आकरोसित लोगों ने अविलंब अवेध बालूल देवाहन पर रोक लगाने और मृतक के परिजनों को मुआब्या दिये जाने की मांग को लेकर अड़ गए